हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है विकास शर्मा और स्वाकत आपका अपनी चैनल जिसका नाम है One for All तो फ्रेंड्स आप में से काफी लोगों को मालूम होगा कि QR को स्केन करके पेमेंट किस तरह से किया जाता है और जिन लोगों को नहीं मालूम है उनके लिए ये वीडियो में बना रहा हूँ तो फ्रेंड्स चलिए बिना कोई टाम गवाईस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए तो फ्रेंड्स आप लोगों को मालूम है कि आज कल हम पेमेंट के लिए ज़्यादा तर ओनलाइन मोड का इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि आपको पता भी है कि इस टाइम पे जो है कोविड-19 एक्टिव है उसे प्रेमेंट करने के लिए हम लोग जो है जितना हो सके प्रेंट को अवट कर रहे हैं इसमें हमारे लिए QR code को सकेन करके प्रेमेंट करना काफी हेलपफुल है तो वह आपको कैसे करना है चलिए सीखते हैं तो friends सबसे पहले आपको क्या करना है आपको कोई भी एक application जिसमें आपने अपना account add किया हुआ है चाहे वो Google पे हो चाहे वो Paytium हो उसको open up कर लेना है तो यहां हमारे पाल जो है Paytium के application है हम उसे open up कर लेते हैं यह देखिए दोस्तों यहां से Paytium के application open up हो गई है अब इसमें आप देख सकते हैं कि आपके सामने जो screen के उपर सबसे पहला option दिखा रहा है वो है Pay का तो आपको इस पे tap करना है चलिए इस पे click कर लेते हैं यह देखिए दोस्तों जैसे हमने Pay पे click किया है यहां से एक box open up हो गया है जहां पे scan और QR code करके दिखा रहा है तो आप को जो भी QR code आपके पास है जहां पर भी आपको payment करनी है आपको मालूमी होगा कि अलग-अलग shops पे आजकल QR code होते हैं तो आपको simply जो है इस box के अंदर उस QR code को लाना है और यह scan हो जाएगा तो चलिए मेरे पास एक QR code रखा है मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे उसके अंद दिखा रहा है तो simply आपको जो है यहां पर कोई भी अमाउंट डालना है और payment कर देनी है तो मैं यहां पर अभी आपको दिखाने के लिए सिर्फ एक रूपे का जो अमाउंट है इसमें डाल देता हूं और payment कर देता हूं तो यह देखिया दोस्तों यहां से हमने जो है एक र दोस्तों Google Pay application यहां पर open up हो गई है अब आप देखिए left corner में top पे आपको एक scanning का जो है symbol देखेगा आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको कोई भी QR code आप यहां से scan कर सकते हैं तो मैं आपको फिर से एक बार QR code scan करके यहां से दिखा देता हूं यह देखिए QR code scan हो गया है और simply जैसे आप Google Pay में payment करते हैं यहां पर भी कर सकते हैं मैं यहां पर भी आपको जो है एक रुपए की payment यहां पर करके दिखा देता हूं तो यह देखिए दोस्तों एक रुपए की payment यहां पर successfully हो गई है तो दोस्तों इसी तरह से आप Google Pay application हो, ATM application ह यहां फोन पर application हो यह कोई भी और application अगर आप इस्तमाल करते हैं तो simply आप जो है QR code को यहां से scan कर सकते हैं और easily payment कर सकते हैं cash को avoid करने के लिए तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो पसंदा है तो प्लीज वीडियो झाल